नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में यहाँ पर मैं जो मैच कवर करूँगा वो है ब्रसिका टी टेन का छठा मुकाबला, जो कि खेला जाने वाला है टीम ब्रसिका वर्सेस जनूजा ब्रसिका के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों टीम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, साथ में उनकी प्लेइंग इलेवन बताऊंगा और वीडियो के लास्ट में आपको बहुत ही कमाल की टीम क्रिएट करके दिखाऊंगा। तो इसीलिए वीडियो को पूरा वॉच करिएगा और अंत तक ज़रूर देखिएगा अगर आप लोग इस मैच में विन करना चाहते हैं तो। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट रहेगी, जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी, वो आपको लाइनअप या टॉस के बाद हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो इसीलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी के समय हमारे टेलीग्राम चैनल पे तीन हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं और रोज़ाना वहां पर फ्री टीम्स का बेनिफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगा। आपको कमेंट सेक्शन में जाना है। कमेंट सेक्शन में जो पहला लिंक होगा वो हमारे चैनल का लिंक होगा, जिस पर क्लिक करते ही सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी लोगों की तरह आप लोग भी वहां पर फ्री टीम का बेनिफिट उठा पाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो कमेंट में आपको हमारे चैनल का नेम भी मिल जाएगा, जिसको आप लोग सर्च करके भी हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर वीडियो को कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर ये काम कर लीजिएगा। तो अगर यहाँ पर देखा जाए तो टीम जो ब्रेसिका है वो उसने अपना दो मुकाबले अभी तक खेले हैं, जहां पर उसके जो मुकाबले हैं वो दोनों बारिश के कारण रद्द कर दिए गए थे। जबकि जो जनुजा ब्रेसिका है उसने भी दो मुकाबले खेले जिसमें उन्होंने एक मैच में पाक लोयंस गेंदी को हरा दिया था और उनका दूसरा मुकाबला रद्द कर दिया गया था। तो अगर यहाँ पर मैं बात करूँ वेदर की तो देखिए वेदर आज यहाँ पर थोड़ा बहुत क्लियर हो सकता है क्योंकि रेन के चांसेस ज़्यादा नहीं है, ओनली चौबीस परसेंट है। तो आज के मैच में आपको बारिश के चांसेस कम देखने को मिलेंगे। बाकी अगर यहाँ पर मैं बात करूँ ब्रसिका क्रिकेट ग्राउंड की तो यहाँ की जो पिच है, यहाँ की जो विकेट है वो बैट्समैन को काफ़ी ज़्यादा मदद कर रही है बॉलर्स के मुकाबले। साथ में यहाँ पर स्पिन बॉलर्स को भी अच्छी खासी मदद देखने को नहीं मिल रही है। तो एक जो ये पिच है वो यहाँ पर रहने वाली है batting friendly. Average first inning score यहाँ पर रहता है एक सौ पंद्रह का। जो भी टीम चेस करती है उसके चांसेस रहते हैं पचास परसेंट जीतने के। अगर मैं बात करूं ब्रेसिका के प्लेइंग इलेवन की तो उनकी ओर से आपको नवीद चौधरी, राजन हामद, नसीर हुसैन, बाबर हुसैन, अली रज़ा, महमूद जाफरी, इमाद खान, मलिक मुश्ताक, मोहम्मद इकबाल, कल्ब साजाद, फैज़ल शाह खेलते हुए नज़र आ जाएंगे। वहीं पे जनूजा ब्रिस्का की ओर से आपको मोहम्मद अफजल, वसीम अहमद, नईम अहमद, सुलेमान अली, अतीक खान, रहीम कुरैशी, नासिर रहमान, अहमदुल्ला सैफ़ी, महमूद सोहेब, जाहिद अली, लवप्रीत सिंह खेलते हुए नज़र आ जाएंगे।
अगर मैं बात करूं दोनों टीम की ओर से टॉप पिक्स की, तो देखिए पहली पिक नजर आएगी आपको यहाँ पर महमूद आमिर जाफरी की, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है और साथ में राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करवाते हैं। इन्होंने अभी तक दो मैचेस में चालीस रन बनाए हैं। इमाद खान की मैं बात करूं, ये भी राइट हैंड बैट्समैन है ब्रेसिका की ओर से और दो मैचेस में ये चौवन रन बना चुके हैं। उसके अलावा नासिर रमज़ान है जो कि right hand wicket keeper batsman है जनुजा ब्रेसिका के, इन्होंने भी चौवन रन बनाए हैं अपने दो मैचेस में। और नईम अहमद जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, इन्होंने भी अड़तालीस रन बनाए हैं अपने दो मैचेस में। बात की जाए कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोग किसको बना सकते हैं, तो कैप्टन आप लोग यहाँ पर महमूद आमिर जाफरी, नसीर रमज़ान में से किसी एक को बना सकते हैं। वाइस कैप्टन इमाद खान, नईम अहमद को बना सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो अभी तक बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव इंपॉर्टेंट लगी होगी, तो इसीलिए आप लोग वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दिए होंगे। अगर आपने अभी तक एक लाइक वीडियो को नहीं किया है तो ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। पास में जो घंटा है उसको ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट रहेगी, जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, तो इसीलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज़रूर ज्वाइन कर लेना। तीन हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी वहाँ पर जुड़ चुके हैं और रोज़ाना फ्री टीम का बेनिफिट वहाँ पर उठा रहे हैं। तो आप लोग भी अगर टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको कमेंट में दे दूंगा। आपको कमेंट सेक्शन में जाना है और कमेंट सेक्शन में जो सबसे टॉप पर कमेंट होगा, सबसे नंबर फर्स्ट पे कमेंट होगा, वो हमारे चैनल का होगा, जिस पर क्लिक करते ही आप लोग सीधे हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह आप लोग भी फ्री टीम का बेनिफिट उठा पाएंगे। तो दोस्तों मैं चलता हूं ड्रीम इलेवन की ओर, आपको वहां पर जाकर एक कमाल की टीम क्रिएट करके दिखा देता हूं। तो अगर यहां पर मैं बात करूं सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की, तो आपको यहां पर दो से तीन पिक नजर आएंगी। पहली पिक आएगी रमज़ान की, दूसरी पिक आएगी एन हुसैन की, तीसरी पिक नीचे आपको निकल के आएगी ए खान की। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पिक हमारे लिए रहेगी वो यहाँ पर दो पिक रहने वाली है। एक तो ए खान की, क्योंकि ये गेंदबाजी कराएंगे, दो विकेट पिछले मैच में इन्होंने निकाले तो इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पर इन रमज़ान को हम लोग अपनी टीम में ट्राई करेंगे। इन्होंने पिछले मैच में बहुत ही कमाल की पारी खेली, पचपन के आसपास इन्होंने रन बनाए हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैं दो विकेट कीपर के साथ जाने वाला हूँ, एन रमज़ान और यहाँ पर ए खान के साथ। बैटिंग सेक्शन में हम लोग यहाँ पर एन अहमद को पिक करेंगे। क्यों साजिद आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक का काम कर सकते हैं, किसी भी मैच में मिडल ऑर्डर में आके एक अच्छी पारी खेल सकते हैं, तो इसको आप लोग जीएल में जरूर ट्राई करेगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाला है जीएल के लिए। बाकी हम लोग यहाँ पे बाबर हुसैन को अपनी टीम में पिक करेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, किसी भी मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोग यहाँ पे आई खान को पिक कर लेंगे। पिछले मैच में कमाल का परफॉर्मेंस इन्होंने किया, साथ में गेंदबाजी भी अच्छी खासी कर लेते हैं, तो इसलिए हमारे लिए टॉप क्लास इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं, तो आपको भी यहाँ पर इनको सेलेक्ट करके रख लेना है।
ऑलराउंडर सेक्शन की मैं बात करूं तो यहाँ पर मैं जेड अली को अपनी टीम में ट्राई करूंगा, एम आमिर जाफरी को अपनी टीम में ट्राई करूंगा, जो कि आपको ओपन करते हुए नजर आ रहे हैं। अभी तक दोनों मैचेस में गेंदबाजी तो नहीं की है, लेकिन गेंदबाजी भी कराना जानते हैं और अच्छी खासी गेंदबाजी करते हैं। उसके अलावा यहाँ पर हम ए रज़ा इस्लाम को लेंगे, जो कि बहुत ही अच्छी गेंदबाजी कराई है इन्होंने पिछले मैच में। अगर बात करूँ तो इन्होंने देख सकते हैं सैंतीस पॉइंट एक विकेट निकाला है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा नीचे यहाँ पर सैफी की पिक नजर आ रही है, आप चाहें तो इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मेरी टीम में उनकी जगह नहीं बन पा रही है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर तीन मेन ऑलराउंडर्स के साथ जाने वाला हूँ। बॉलिंग सेक्शन में देखिए हम लोग यहाँ पे अफजल को पिक करेंगे, मुश्ताक को पिक करेंगे और जो आखिरी पिक हमारी रहेगी वो यहाँ पर एफ शाह की रहेगी। तो इसी सेम टीम के साथ मैं जाऊंगा अपने हर एक कॉन्टेस्ट में। तो एक बार मैं आपको अपनी टीम का प्रीव्यू दिखा देता हूं, उसके बाद मैं बात करूंगा कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाए। विकेट कीपर सेक्शन में मैंने यहाँ पर ए खान को लिया जो कि बॉलिंग के लिए जाने जा रहे हैं और पिछले मैच में कमाल की बॉलिंग कराई, दो विकेट किए इन्होंने अपने नाम। उसके अलावा एन रमजान बहुत ही हार्ड हिटर प्लेयर हैं, पिछले मैच में पचपन रन इन्होंने बनाए हैं। उसके अलावा यहाँ पर मैंने एन अहमद को पिक किया है बैटिंग सेक्शन से, आई खान को मैंने पिक किया, ये भी पिछले मैच में अच्छी बैटिंग करके आ रहे हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पर बाबर हुसैन को लिया है, जो कि एक बहुत ही जैकपॉट प्लेयर है, किसी भी मैच में सौ से ज़्यादा पॉइंट करके आपको दे सकता है। बाकी मैंने जेड अली को यहाँ पर ट्राई किया है। आमिर जाफरी की मैं बात करूँ, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ओपन करेंगे, साथ में दो ओवर का बॉलिंग स्पेल भी कंप्लीट करवाएंगे। उसके अलावा ए रज़ा इस्लाम को लिया, ये भी बहुत ही अच्छे गेंदबाज हैं और पिछले मैच में एक विकेट इन्होंने हासिल किया है। एन मुश्ताक विकेट टेकर गेंदबाज हैं अपनी टीम के लिए, इसीलिए मैंने इनको अपनी टीम में जगह दी है। बाकी अफसा को मैंने लिया और यहाँ पर अफजल को पिक किया है। अपनी इस टीम में अगर बात की जाए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको दी जाए, तो कैप्टनसी यहाँ पर आमिर जाफरी से अच्छी पिक आपके लिए कोई नज़र नहीं आएगी, बैटिंग बॉलिंग कराते हैं और यहाँ पे एन रमजान को मैं वाइस कैप्टन दूंगा। बाकी आप चाहें तो आई खान को भी अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। देख सकते हैं पिछले मैच में अड़तालीस रन बनाए इन्होंने, तो हो सकता है इस वाले मैच में जो इनकी हाफ सेंचुरी रह गई थी उसको पूरा करें, लेकिन यहाँ पर मैं एन रमज़ान और यहाँ पर आमिर जाफरी को बनाऊंगा। बाकी यहाँ पर आई खान की मैं बात करूँ, ये बॉलिंग भी करा लेते हैं, तो अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप लोग आई खान को वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हैं, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो। बाकी अगर एन रमज़ान अगर आई खान की टीम पहले बैटिंग करे तो एन रमज़ान आपके लिए एक अच्छी चॉइस रहेंगे वाइस कैप्टन के लिए। तो मैं अपनी इस टीम को सेव कर देता हूँ। एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें, जहाँ पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम को सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटा दबा दीजिए आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। ये बिल्कुल आपके लिए फ्री है और इंपॉर्टेंट भी। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट रहेगी, जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी, वो आपको मिलेगी लाइनअप के बाद हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो इसीलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके जरूर ज्वाइन कर लेना। तीन हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी वहाँ पर जुड़ चुके हैं और रोज़ाना फ्री टीम का बेनिफिट वहाँ पर उठा रहे हैं।
लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगा, आपको कमेंट में जाना है और कमेंट में जो पहला लिंक होगा वो हमारे चैनल का होगा, जिस पे क्लिक करते सीधा आप लोग हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे और बाकी मेंबर्स की तरह आपको भी फ्री टीम मिलना वहां पर स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग जहां भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हैं जहां पर भी आप इन्वेस्ट करें ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।